नमस्कार, मैं खुशी मित्तल और आप देख रहे हैं N27 News. सरकार ने शादी विवाह में बजने वाले गाने को लेकर स्पष्टीकरण जारी किया है। आपको बता दें, सरकार ने कहा है कि इन गानों पर कोई भी रॉयल्टी नहीं मांग सकता है। ये copyright कानून का उल्लंघन नहीं है। आम लोगों के लिए विभाग ने कहा कि वह किसी भी व्यक्ति या संगठन या copyright सोसाइटी की धारा का उल्लंघन नहीं करें। वहीं इससे जुड़े किसी भी अनावश्यक कार्य को स्वीकार भी नहीं करना चाहिए। सरकार ने शादी विवाह में बजने वाले गाने को लेकर स्पष्टीकरण जारी किया है। सरकार ने कहा कि इन गानों पर कोई भी रॉयल्टी नहीं मांग सकता है। ये copyright कानून का उल्लंघन नहीं है। दरअसल ये बात ऐसे समय में सामने आई है जब शादी विवाह में बजने वाले गानों पर रॉयल्टी मांगने की शिकायत सरकार को मिल रही थी। अब सरकार की ओर से नोटिस जारी करके पूरा मामला स्पष्ट किया गया है। सरकार को शिकायत मिली थी कि शादी विवाह में बजने वाले गानों पर copyright कानून के तहत रॉयल्टी मांगी जा रही, जिसे लेकर सरकार ने अब स्पष्टीकरण जारी किया है। सरकार ने सोमवार को स्पष्ट करते हुए कहा कि कोई भी ऐसी गतिविधियों के लिए रॉयल्टी नहीं ले सकता है। इंडस्ट्री और internal business trade promotion department DPIIT ने एक सार्वजनिक नोटिस में ये सभी बातें कही। पब्लिक नोटिस में कहा गया कि copyright एक्ट उन्नीस सौ सत्तावन की धारा बावन एक जेड ए कॉन्ट्रवेंशन के शादी विवाह के गानों पर रॉयल्टी जाने को लेकर आम लोगों से शिकायत मिली थी। डीपीआईआईटी ने कहा कि कुछ कार्यों के लिए copyright का उल्लंघन नहीं माना जाता है। उन्नीस सौ सत्तावन की धारा बावन एक जेड ए के तहत धार्मिक समारोह, आधिकारिक समारोह, नाटिकाएं और गाने बजाने या, या साउंड रिकॉर्ड जैसे कार्यों की अनुमति दी जाती है। ये सभी कार्य copyright का उल्लंघन के दायरे में नहीं आते। ऐसे में इसके लिए, के लिए रॉयल्टी मांगना गलत है। डीपीआईआईटी ने नोटिस में स्पष्ट करते हुए कहा कि धार्मिक समारोह के तहत विवाह और इससे जुड़े अन्य सामाजिक कार्य आते हैं। ऐसे में विवाह में गाना बजाना copyright कानून का उल्लंघन नहीं कहा जा सकता है। साथ ही डीपीआईआईटी ने यह भी कहा कि इसको देखते हुए copyright सोसाइटी को किसी भी कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए एक्ट की धारा बावन एक जेड ए के उल्लंघन वाले कार्यों से बचना चाहिए। अभी के लिए इतना ही। बने रहिए हमारे साथ N27 News पे।
आप देख रहे हैं N27 News, पकड़ हर खबर पर।